राश्ट्रिय फिल्म पुरुसकार विजेता मडीकॉल एक अनोखे फिल्मकार थे मडीकॉल ने कभी भी परिपाटी वाली फिल्म कला से अपनी शैली को प्रभावित नहीं होने लिया उस वक्त क्या बात बताना चाहती थी? साथ के दशक के आखिर में भारत में फिल्मों की नई धारा और अलग तरह की फिल्मों का चलन शुरू करने वालों में शैंबे निगल, मिराल सेन, कुमार शाहनी जैसे लोगों के साथ साथ मडीकॉल का नाम भी लिया जाता है अब तक क्या किया, जीवन क्या जिया, उदरम भरी अनात्म बन गए, भूतों की शादी में कनात से तन गए, किसी वे विचारी के बन गए बिस्तर, दुखों के दागों को तग्मूं सा पहना, अपने ही खयालों में दिन रात रहना, असंख के बुध्धी वाकेले में सहना जिन्दगी निश्क्री बन गई तलगर, अब तक क्या किया, जीवन क्या जिया, बताओ तो किस किस के लिए तुम दोड़ गए, करणों के दृश्चूं से हाई, मुह मोड़ गए, बन गए पत्थर, बहुत बहुत स्यादा लिया, दिया बहुत बहुत कम, मर गया देश, अ परिवार दिल चुका है, ये चार बरस तो सवपन थे, ओजल होगे, फला सपने का क्या सहरा, और कितनी उसकी जड़े गहरी, कोई पुरुश इस बात की जानकारी चाहता, तो मैं उसे हाँ या ना में कुछ जवाब ही देती, परेका औरत का हिदय पाकर इसने यह बात मुच से पूछी, इसका मैं क्या उत्तिर दू। आड़ में क्या क्या ना वे मश्ति ठावान जैना कुछ यह बात माती का क्या दू।